आईडियल 2020 का 55 मैच दिल्ली और RCB की तीमों के बीच खेला जाएगा एक वर्चौल कॉलिफायर की तरह ये मैच रहने वाला है और आज इस वीडियो में 12 अलग अलग आकडों के हिसाब से इस मैच की प्रेडिक्शन करने वाले हैं दोस्तों आपको पता होगा अगर आप हमार कर सकते हैं अगर आप भी आईपल के फैन है तो यहां कहीं नीचे से लाइक कीचिए वीडियो का भी लाइक कीचिए और चैनल को सब्सक्राइब कीचिए चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं और सबसे पहला आकडा जिसके आधार पर हम प्रेडिक्शन की कोशिश करेंगे वो है दोस्तों पिच से जुड़ा हुआ आकडा है जिसे हम पिच प्रेडिक्शन भी कहते हैं दोस्तों अगर हम अबुदाभी की पिच की बात करें क्योंकि अबुदाभी में मैच खिला जाएगा तो यहां पर इस साल के आईपल में और पिछले पाच मैचों में और पिछ जाएगा क्योंकि पिछले पाच मैचों में यहां पर तेजगेंबाजों ने 23 विकेट निकाले हैं लेग ब्रेक स्पिनर्स ने 13 और लेफ्ट टाम स्पिनर्स ने एक भी विकेट नहीं निकाला तो यहां से एक चीज़ साफ कह देते हैं कि स्पिनर्स को आप एक तरफ रख जीजे तेस गेंबाजों को एक तरफ रख दीजे यह मैच तेस गेंबाजों की तरफ जुक जाएगा तो आकड़े पिचके तो साब गोधेग वहीं टीम जीतेगी जिसके बहुता तेस घेंबाज आप इस तक देखिएगा प्लेइंग 11 में आपको इसका अंदाजा लग चा और अगर आप दादा को हरा देते तो आपको अपने जीते हों अमाउंट का दुगना पैसा, डबल पैसा मिलता है, प्लैनिंग हम क्या करना है, वो आप वीडियो देखते जाएगे, आपको पता लग जाएगी, लेकिन दो तो डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में मैंने से देजिए, पड़ाफट जाएगे, माई लावन सरकल आपको अभी डाउनलोड कीजिए, जैसे ही आप इस आप को डाउनलोड करेंगे, यहाँ पर अपना पहला पैसा डालेंगे, तो इस आप की तरह से पंदरा सो रुपए, प्री में, मुफ्त में आपको मिल जाएंगे, 20% का special discount हमारी तरफ से रख लीजेगा, और हर हफते एक करोड रुपए जीतने का मौका आप मेंसे किसी एक के पास होगा, राशित काल, शेन वाट सोरा दादा यहाँ पर टीम बनाते हैं, पैसे डालना निकालना और प्लेंग रांग बनाना भी बहुत आसान है, और बहुत स जीतेंगे, आगे देखते रहें वीडियो में आपको पता लग जाएगा, चलिए दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं, ओपनर्स के कमपैरिसन की, अगर हम सबसे पहले दिल्ली के ओपनर्स की बात करें, तो प्रित्वीशा और शिकरदवन यहाँ पर ओपनिंग करते ह दोनों ही टीमों के पास एक स्टेबल ओपनिंग मौझूद है, इसलिए इस मैच को सबसे जादा तगड़ा मैच इस IPL का कहा जा रहा है, अब आकडों की बात करेंगे, क्योंकि आपको पता है हम आकडों के आधार परी करते हैं, पिछले पाच मैचों में दिल्ली के ओपनर से कमाइन रूप से 230 रंस की है, एवरेश 46 के सम्थिंग का और स्ट्राइक रेट 75 के सम्थिंग का इनका रहा है, जो की फॉर्च और उतना अच्छा नहीं है, अगर हम RCB के आधों की बात करें, पिछले पाच मैचों में इनके ओपनर से कमाइन रूप से 226 रंस की है, एवर से चाहता का मेरा पॉइंट सुनेंगे तो वाई एक तरह से बराबरी यहां पर ओपनर के मामले में होती है, ओपनर के बाद दोस्ता अब हम बात कर लेते हैं, अगर हम मिडल और में सबसे पहले दिल्ली के मिडल और की बात करें, नमबर तीन पर रही है, नमबर चार पर रि कर यह मीम बहुत जाला चल रहा है, दोस्तों अगर आपको यह मीम अच्छा लग रहा है ना तो कमेंट में जरूर बटाइएगा, क्योंकि इस मीम ने पूरे इंटरनेट पर तहल का मचा कर रखा है, यहां पर जो 3D8 फ्लेम आई थी उससे टुड़ा हुआ यह मीम है, इसको जरूर देखेगा, मुझे बहुत पसंद आया, मैंने सुना भाई अपनी फैमिली के साथ शेयर कर दू और आप ही हमारा परिवार है, तो इसके लिए अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक जरूर कीचेगा, अब मिडल ओर में दोस्तों आकडों की बात कर लेते हैं, अग अगर हम RCB के आकडों की बात करें, तो इनके मिडल ओर के लाड़ी ने कमाई दूसे, पिछले 5 मैचों में 296 रंस, 300 के सम्तिंग रंस कर दी है, एवरेश 42 का है, इस्ट्राइक रेट 137 का है, भाई, कंपैरिजन ही नहीं है, साफ साफ RCB का पडला भारी यहां पर है, मिडल RCB का शशक्त रहा है, और पिछले मैचों में दिल्ली की हार का कारण, दिल्ली के मिडल ओर का नहीं चलना है, और पिछले 5 मैचों के आकड़े, इस बात को बता रहा है, तो ट्रेंड यहां पर RCB की तरफ जा रहा, अब बात कर लेते हैं भाई, लोवर ओर के आकडों की, लो आकडों की बात क्योंकि यही तो कहानी है, तो दिल्ली के बल्लेबाजों ने लोवर ओर में बल्लेबाजी करते हुए, पिछले 5 मैचों में 78 रंस की हैं, अब बहुत बोल सकते हैं, यहां पर की रेत आपको देखना है, क्योंकि अगर आप हमारी वीडियो देखते हैं, आप से तेज रंस बनारे पड़ेंगे, और स्ट्राइक रेट तेज रंस को दर्शाता है, जिसका अच्छा है, वह बहतर है, यहां पर बहतर दिल्ली नजर आ रही है, स्ट्राइक रेट यहां पर सबसे हैं होता है, चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, अब बात कर लेते हैं, लोवर वाडर के गेढ़ाजी के क्योंकि लोवर वाक्लों में जो प्लियर्स केरते हूं वह बात करते हैं, और सबसे पहले दोस्तों annak के लोवरॉरदर के बात करें तो स्ट्वेन आक्षिर पडेल यहां पर गेढ़ाजी करते हैं, R.C.B. के तर colonialism, पोरीश और वशि में आठ विकेट निकाल एकनौमी साथ का है सीधा पड़ला आर्सीवी की तरफ जुक जाता है दोस्तों गेंबाजी के आकड़े बचे हैं लेकिन एक चीज़ बता दूं दोस्तों कि यह मैच पूरी तरह से आर्सीवी की तरफ अभी तक जुका हुआ है पूरा तो नहीं जो हम प्रोवाइट करें यह तीनों ही तगडि ट्इम होगी और फिर देखते हैं दोस्तों कि कैसे हम हारते हैं यहाँ पर एख चीज और सकते किए अगर आपकर थी से तो वहां से भी आप कर सकते हैं मॉम डेट के अकाउंट से भी आप कर सकते हैं क्योंकि समय का में इसलिए बता रहा हूं माह लेवन सर्कल की लिंक की डिस्क्रिप्शन में डाल दिये मतलब अकाउंट जरूर बना लीजिए आगे भी फिर ऑस्ट्रेटा सीज भी आ रहे हैं बहुत बड़ा बड़ा संबश्च भी नहीं करेंगी बहुत जड़ा विकल दोनों के पास है भी नहीं लेकिन आकड़े सब पास है ना आकड़ तो हमारे पास है भाई दिल्ली की गिनवाजों ने पिछने पाज मैंचों में 12 विगेट लिए नौका इकोनॉमी रहा है आर सीवी के गित्र के गडित साफ हो जाता है कि यहां भी आर सीवी आ गया है दोस्तों अलग-अलग आकड़े हमने आपको को बता है कुल हमने यहां पर आपको 12 अलग अलग आकड़े बताया है दोनों ही टीमों के मिला के और आर सीवी की तरफ तराजू जुक रहा है तो आकड़े यह बोलते हैं कि आर सीवी स्मैच को जीज सकती है क्योंकि यूटूब के बाबाओं की तरह तो हम बैटकर अपने मन स से प्रेडिक्शन नहीं कर सकते हैं न हम तो आकड़े बताएंगे और आकड़े जा रहा है इनकी तरफ आप बताईए कमेंट बॉक्स में आपके साब से कौन जी सकता है यूटूब के लिए कमेंट जरू कीजिए टेलीग्राम पर जाए माइगरेटिट प्रेडिक्शन को सर दो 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 दाएंगे